हेलो अब्रीवन वेलकम टू माई चैनल इस्टेडी बजार तो फ्रेंट्स आज है आपका सेकेंड जुलाई एससी सीचिसल एक्जाम का फर्स सिट आपका ओबर हुचुका है तो इस बुड़े वनों देखेंगे कि किस तरीका से आपका पेपर का पैटरन रहा तो जिन लोगो आपका एक्जाम स्टार्ट है मगर कल केवल थर्ड स्ट में आपका एक्जाम हुआ था और कुछ-कुछ जगा पर वा था मगर बोल सकते हैं कि आप से पूरा कंप्लीटली आपका पूर अच्छे से इस्टार्ट हो चुगा पर आल अबर इंडिया में तो आपको मैं बता सिखा देता हु किस तरीका से कोइशन पूछ जाते हैं तो तो इस तरीका से कोइशन पूछ जाता है आप लोगोने देखा होगा जैसे कि 36 रिलेडेट टू 84 आपका फिर सो ऑप्सन देते का चारट 5 चार भो आपको देखके बताना है कि कौन सा यही पैटन पर आपको इस त आपका होता ठीक है फिर इसी में आपका what types में भी रहते हैं जैसे कि आपका बताओ दूग्जामपल देखें जैसे lawyer justice से संबंद है तो उसी तरीका से आगे आपका क्या किसे संबंद रहेगा option में देखके बताना होता ठीक है तो 4-5 question आपका analogy से question बन रहे हैं series से बात करेंगे तो series से भी आपका 3-4 question कल भी बनेते हैं और अभी फिर्मपल में same to same 3-4 question बने हैं जिसमें आपका number series से भी है, मतलब number से आपका series बन रहा है, और later से भी आपका series बन रहा है, जैसे कि Y, L, K, इस तरीका से आपको 3-3 करके दे दिया जाता है, दो-2 करके दे दिया जाता है, तो इस तरीका से आपका series बन रहा है, फिर आपका odd one out से 2 question पूछा जा रहा है, figure related question आपको बता दू कि water image से कोशन आ रहा है figure series से आपका एक आरा counting करने के लिए और कल भी आपको पता होगा triangle counting करने के लिए आपको दिया गये था ठीक है फिर when diagram से आपको कोशन बन रहा है तो total 2-3 कोशन आपका बन रहा है कल आपका 3-4 कोशन बना था और अभी आपका first shift में 2-3 कोशन बन रहा है और यहाँ पास फिर बात करेंगे coding decoding से तो coding decoding से simple से था दो कोशन पुछा गया तो जिसमें आपका later से भी coding decoding बन रहा है और number से भी coding decoding बन रहा है ठीक है फिर आपका बात करेंगे blood lesson से तो blood lesson से एक question बना था direction से बात करेंगे तो direction से 1-2 question बना था और यह blood lesson का जो question था वो आपका simple pattern पर था कोई भी coding coding का इस्तमाल नहीं किया था ठीक है प्लस मैनस करके देता है जो यह अपका इससे संबंद रखना है यह इससे संबंद रखना है तो आपको वहाँ पर solve करना होता है एक equation देगे ठीक है तो reasoning का pattern एकदम स्थिक ठाकता अगर मैं बात करूँ reasoning का जो label था वह easy से label आपका moderate तक होगा अराम से आप उसको अच्छा attempt कर सकते है ठीक है मैं आपको बता दूँगो किस तरीका से आपको paper attempt भी करना ठीक है जिसके आने वाले समय में exam है फिर English की बात करेंगे तो देखो English का paper का जो label है जो कल था वही आज है कोई भी changes नहीं किया और English का जो section वह बहुत ही easy आ रहा है सबसे ज़्यादा जो section है मैं बोलूँगा वह सबसे ज़्यादा English ही सबसे ज़्यादा easy आ रहा है तो यहाँ पास देख सकते हो fill in the blanks आप से 2-3 question पुछा जा रहा है detection से question बन रहा है मगर 2-3 question आपका fix है आपका बन रहा है तो यहाँ पास सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ जो English का section है वह एकदम मैं बोलूँगा जो recent में एक्जाम हुए CGL का same two same उसी को follow कर रहा है क्योंकि English का section वहाँ भी CGL में भी बहुत आपका easy था और जो CHSL में भी चल रहा है वह एकदम easy level के एकदम English का section आरहा ठीक है अब चलो math की बात कर लेते हैं आपस तो math में सबसे पहले मैं बता देता हूँ math का जो आपका level है आपका CHSL में वह आपका थोड़ा सा high level में आपको देखने मिल सकता है ठीक है अगर आपने CGL का exam नहीं दिया था तो आपको high level लगेगा paper math का अगर आपने दिया था तो आपक जहां से आपका ज्यादा question बन रहें डिए से बन रहें आपका तीन question बन रहें ठीक है दो से तीन नहीं यह आपका थीन question आपका पूछे जा रहे है डिए से क्लियर है और यह सब authentic question में आपको बता रहा हूँ ठीक है फिर trigonometry से बात करेंगे तो एक से दो question आपका trigonometry से भी बन रहते है और क्लिकुलेटिव ज्यादा है फ्रंट ध्यान रखिए कि समय आपका math में ज्यादा लग सकता है तो इस section को आपको थोड़ा सा बाद में करना है जो आप section में strong को पहले उसी को करना फिर coordinate geometry से एक question आपका केवल पूछा गया था कोडिनेट geometry से केवल एक question पूछा गया था simplification से आपका दो से तीन question पूछा गया था और वह बहुत ज्यादा पूछा गया था या क्या पता मेरे खाल से ci और si mix हो ठीक है तो कहें नहीं सकते हैं मगर एक question आपका ci बना था time and work से एक question आपका बना था अब time and work में कैसा question बना था simple menu front आपका question बना था time and work का question जो था वो percentage पे आपको यूज करके बताया जा रहता जैसे कि मैं बता दू जैसे कि अगर बोलता है ए और बी आपका इतने दिन में काम करता है तो बी आपका जैसे बोल देगा 16 दो बटा तीन में इतना काम करता है दो तीहाई काम करता है तो बताओ कि आपका ए आपका अकेले कितने दिनों में काम करेगा तो इस टाइप से आपका question बन यहां पकर बता दूए जो लोग परेसान है तो आपको एलज़ेब्रा से एक से दो से दो कोश्ण देखने मिलेगा कल के शिट्न में आपको एक कोश्ड पूछा गया अभी वाले आपको थोड़ा हाड भी लग सकता है और मैथ आपका कैल्कुलेटी पर ध्यान रखियागा ठीक है अब GKGS का सेक्षन की बात कर लेते हैं लास्ट सेक्षन है तो यहां पस आपका कुछ उतना क्लेरिफाई नहीं हो पाया जैसे कि मैं बता दू साइंस से आपका फिजिक्स केम कण घवरणर आपका पूछा गयाता कोई सी राज का क्लियर है फिर यहांपर बात कर लेंगे बुक से कोश्चन अपका कल भी बना चाहा और आज भी बना है जैन से आपका कोश्चन पूछा जा रहा है पिर यहां पर štats में आपका कोश्चन बता दे आर्ट और कल्चर से मत यहाज नहीं आते कि कहां से उमको बताना होता, तो घृटा इस इतना पता चल आपको बता देता हूं, पहले से question बन रहा है history से question बन रहा है नहीं बन रहा मुझे पता नहीं exact उतना और आपका इसी तरीका से paper का pattern है ठीक है तो अब मैं बता दूँ कि पेपर जिन लोगों का आने वाले समय में है तो आप लोगों को बता दूँ कि paper किस तरीका से आपको attempt करना यहां पस अगर आप math को पह लखूंगा English को जैसे आप लोगों ने बताया था English का section बहुत easy आ रहा है English के बाद आपका reasoning है और reasoning के बाद आपका GKGS और उसके बाद last में आपको math करने बोलूँगा अब GKGS जो है वो किसी लोगों को easy भी लग सकता hard भी लग सकता वो depend करता है कि आपका practice किस तरीका से और समय लग जाएगा तो आपको पता भी नहीं चलेगा इस लिए तो इसलिए जितना आप लोगों पहले तीनों सेक्शन को complete कर लेना last में आप math के सेक्शन के और बढ़ना ठीक है तो यहां पस मैं अगर बात करूँ तो paper का जो label है वो उसको easy नहीं बोलेंगे उसको easy नहीं सकत अपने समय को अच्छा से यूटिलाइज कर पाऊगा ठीक है वरना math को आपको नहीं आता है कभी आपने प्रैक्टिस नहीं कि ठीक है तो paper को अच्छे से दीजिए जैसे आपको pattern बहुत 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 बता रहा हूं उस तरीका से जाके दीजिए आपका अच्छा कासा आप अपने समय को अच्छा से यूटिलाइज कर पाऊगो ठीक है वरना math का section को लो लोगो तो फिर आपका सारा समय बर्बाद हो सकता ठीक है तो इस तरीका से आपका paper का pattern रहता तो अभी आने वाले समय में मैं आपको question भी दिखा दूगो कि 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 तरीका से math का question पूचा गया था